तो हेलो फ्रेंट्स आज हम देखते हैं यह पीड पी ए टी के कोश्चन्स तथा इस यार में आने वाले इंपॉर्टन कोश्चन्स को तो फ्रेंट्स हम आज सबसे पहले बात करेंगे विबिनना फसलों के लिए जलकी आवसेक्ता है तो दूस्तों कौन कोन सी फसल की कितनी जल जलमांग है कितनी जल की आवस्यक्त है होती उन्हें अपना जिवन चक्र पूरा करने के लिए तो दोस्तो आज हम यह देखेंगे तो दोस्तो हम पहले देखते की चावल की फसल की जलमांग कितनी है तो दोस्तों जो चावल है उसकी जलमांग होती है 800-500 mm दोस्तों कितना होती है 800-500 mm चावल की जलमांग होती है दोस्तों गेहू की जलमांग है दोस्तों वह होती 450-650 mm जलमांग होती ग्योग की दोस्तों जो सरगम है सरगम की जलमांग होती 450 से 650 मिलीमीटर तथा मक्का की जलमांग होती 500 से 800 मिलीमीटर दोस्तों गन्ना की जलमांग होती दोस्तों वह होती है मिलीमेटर होती ही फ्रेंट्स और डुस्तों जो मुख़ली है उसकी जल मांग्ज। वह होती पास्ट खुलांग से जल मांग्ज। वह होती है 600 से 1300 जलमांग रूई की होती ही फ्रेंड्स स्वयाबिन की फ्रेंड्स जलमांग होती ही 450 से फ्रेंड्स 600 तक के स्वयाबिन की फसल की जलमांग होती ही फ्रेंड्स तो अब फ्रेंड्स अब देखते तंबाकु की जलमांग तो दोस्तो तंबाकु की जलमांग होती 400 से 600 मिलिमेटर फ्रेंड्स जो डमाटर की जलमांग होती दोस्तो 600 से 800 मिलिमेटर फ्रेंड्स कितना होता है 600 से 800 मिलिमेटर अब फ्रेंट्स हम बात करते हैं मिर्च की जलमांग की तो दोस्तों जो मिर्च की जलमांग होती फ्रेंट्स तो दोस्तों होती 500 mm दोस्तों मिर्च की जलमांग होती है फ्रेंट्स अब देखते हैं सूरज मुखी की जलमांग तो दोस्तों जो सूरज मुखी उसकी जलमांग फ कास्टर फसल की जल्मांग की तो दोस्तों इसकी जल्मांग होती है फ्रेंट्स या पास्टर की जल्मांग होती है फ्रेंट्स अब दोस्तों हम बात करेंगे यहीं पर की बीन की जल्मांग होती है दोस्तों शाड़े तीनसा से पास्टर मिल्मीटर बीन की जल्मांग होती है द सो मेली मेटर मटर की यो ठीओ तीन सों पाइस से पास empezar मिली इसथा कि यह होती है और दोस्तों शंतरा की ज़ल मुजार सब म tablespoon gyp पाइनेपल का जो फल होता है उसकी जलमांग जो होती दोस्तों वह होती है 700 से 1000 तक के जलमांग होती है और दोस्तों जो संतरा है उसकी जलमांग होती है फ्रेंड्स वह होती दोस्तों 3000-450-400 तक है तो धुस्तो यह हमार लास्ट पूष्चन है कि संतराम की zerमांग कितनी होती है तो फ्रेंड्स जो संतराम की packetsा होती दूस्तो वह आजरे 350-400 तक होती है अब दूस्तो यह एक इंपोर्टेंट कोश्चन है जो पेपर में आ सकता हैं या कि सबसे ज्यादा जल्मांग वाली फसल कोई सी है तो दोस्तों जो सबसे ज्यादा जल्मांग वाली फसल है तो है दोस्तों गन्ना सबसे ज्यादा जल्मांग वाली दोस्तों जो फसल है उसका नहीं गन्ना तो दोस्तों आज की वीडियो में मितना ही काफी रखते हैं मिलते न